करेंगे कि मैन बूब्स या फिर जो गायनेकोमेस्टिया है उसको कैसे कम किया जाए। सो, जिसने भी आज हमारे live sessions देखा होगा, लाइव सर्जिकल सेशन जिसमें हमने सर्जरी uh, दिखाई थी एंड बिफोर सर्जरी पेशेंट से डिस्कशन दिखाया था, सो, उसमें आपको क्लियर कट आइडिया आया होगा कि गायनेकोमेस्टिया किस लेवल तक एक पर्सन को अफेक्ट कर सकती है। जैसे आज का दिन किसी ने मुझसे पूछा कि अगर ये गायनेकोमेस्टिया पेशेंट नहीं, उनके फ्रेंड या कोई रिलेटिव थे, कि अगर सर्जरी नहीं कराएं तो क्या होगा। सो, मेरा जवाब था कि <clears throat> सर्जरी नहीं कराएंगे तो कुछ नहीं होगा, सर्जरी is not compulsory, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ये सिर्फ पेशेंट ही अंडरस्टैंड कर सकता है। जो उनका रिलेटिव या फ्रेंड या family members most of the time उसको अंडर एस्टिमेट करते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम जो है ये बहुत साइकोलॉजिकली स्ट्रेसफुल होती है। सो, जब आज के पेशेंट के साथ में जब मैं लाइव डिस्कशन कर रहा था, सो फर्स्ट टाइम आज पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई मेल बेसिकली <clears throat> या कोई पर्टिकुलर गायनेकोमेस्टिया का पेशेंट जो है उसके जो है वो रोना उसका पूरे I think जब तक मैं उनसे पूछता रहा और उनको थोड़ा सा शायद मेरे पूछने से बेसिकली अपना जो ट्रॉमा था उनका, सो वो पुरानी बातें याद आई होंगी एंड जिसकी वजह से उनको वो कंटिन्यूसली रोते रहे बेसिकली। और शायद वो अपना मन हल्का करने से के लिए और या फिर उनको पुरानी चीज़ें जो उनको अफेक्ट की गई थी कैरियर से लेके हॉस्टल लाइफ से लेके फ्रेंड से लेके फंक्शन से लेके बहुत प्रॉब्लम उन्होंने फेस की थी। तो काफ़ी स्ट्रगल किया था जो आज की जिसमें हमने सर्जरी दिखाई थी। And in spite of doctor advice, basically कोई general I think he said के एंडोक्राइनोलॉजिस्ट, पर मुझे लगता है कोई फिजिशियन के ट्रीटमेंट में थे almost seven to eight years and he was taking some medications and उसकी वजह से वेट गेन और हुआ और ज़्यादा प्रॉब्लम I and वो कंटिन्यूस सफ़र करते रहे। आर्मी का एग्ज़ाम, बी एस एफ का एग्ज़ाम, इनकम टैक्स का एग्ज़ाम एंड ये तीन चार तो मुझे याद है अभी। सो, सब में इसकी वजह से वो क्लियर नहीं कर पाए फिजिकल एग्ज़ाम। उन्होंने एंट्रेंस या जो भी जो थियोरेटिकल था वो क्लियर किया, लेकिन uh, जो फिजिकल आया उसमें डेफिनेटली उनको करेक्शन के लिए भेज दिया था। एंड उनका जो मेन रीज़न ये था नहीं कराने का, एक तो फाइनेंस भी था एंड सेकंड कोई प्रॉपर गाइडेंस नहीं थी। जैसा वो जब वो फिजिशियन के अंडर ट्रीटमेंट में थे तो उन्होंने कभी भी गाइड भी नहीं किया, बताया भी नहीं कि गायनेकोमेस्टिया है। एटलीस्ट एक सर्जन का ओपिनियन ले लीजिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सीवियर था। सो, आप लोगों ने देखा होगा आ, होगा तो मैं एक बार जस्ट दोबारा से दिखा देता हूँ। सो, काफ़ी सीवियर गायनेकोमेस्टिया था एंड uh, वो जो है उसके अंदर massive gland, massive fat, fat भी almost two litre and it was basically sagginess काफ़ी था। वेट पेशेंट का जो है just because of the medication ही बढ़ा था। कॉस्ट के लिए देखिए, कॉस्ट के लिए जो नंबर्स हैं उस पर आप कांटेक्ट करिए एंड uh, ये नंबर्स हैं, मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। सो इन नंबर्स पे आप जो है कौन जो भी सिटी है आपकी, सो उस नंबर्स पे आप अपनी पिक्चर्स, अपना वेट, हाइट्स बताइए एंड फिर हम आपको डिटेल में बताएंगे कॉस्ट। सो ग्रेड वन का कॉस्ट पहले हमें हम असेस करेंगे कि ग्रेड वन है, ग्रेड टू है, ग्रेड थ्री है। सो, उसके बाद ही हम आपको कॉस्ट बता पाएंगे। सो, पहले हमें असेसमेंट करने के लिए एक बार आपकी कंडीशन क्या है उसके पिक्चर सेंड करिए, मृत्युंजय डैश, एंड फिर उसके अकॉर्डिंग हम आपको कॉस्ट बता देंगे। प्रणाम गेमर्स, ओपी गेमर्स आ गए हैं। सो welcome everyone and आपके क्वेश्चंस का मैं वेट कर रहा हूं। सो आपके क्वेश्चंस जो भी कोई जो भी कोई रिलेवेंट क्वेश्चंस हैं, so you can ask me and will discuss. Okay, so ये वाला मैं दिखाता हूँ। सो देखिए किस तरह से वो जो है बेसिकली uh, ये प्रॉब्लम जो है अफेक्ट कर रही थी। कौन सा सुझाव नहीं दिया। सो, ये एक बार दिखाते हैं, मैंने पिक्चर आपको व्हाट्सएप पे किया था, आपने कौन से नंबर पे व्हाट्सएप किया था सो वो बताइए। सो ये देखिए इस तरह का ये गायनेकोमेस्टिया था, मैं दिखाता हूँ। एंड ये देखिए, सो ये मैसिव गायनेकोमेस्टिया जिसमें हमने बेसिकली देखिए ये मार्किंग किया था इसको एंड यहाँ तक जो है ये हमने फैट एंड देखिए सेगिनेस कितनी ज़्यादा है। साइड से देखेंगे तो कहीं पे मैंने साइड में भी दिखा रखा है। सो साइड का व्यू लास्ट में कहीं दिखाया होगा। सो, देखिए कितना सारा जो है बेसिकली ये सेगिनेस था। एक बार कहीं पे साइड का, सो साइड से पूरी तरह ये जो है बेसिकली बिल्कुल जो है ये सैग कर रहा था। देखिए कितनी सीवियर गायनेकोमेस्टिया था एंड एक परफेक्ट रिजल्ट दिया है एंड परफेक्ट शेप आया है उनका एंड होपफुली उनको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, ये देखिए इतना सीवियर गायनेकोमेस्टिया, यहाँ तक फैट एंड इसकी सीवियरिटी इतना ज़्यादा बल्ज है कि टी शर्ट पहनना एंड वो बहुत मुश्किल होता था। एंड उन्होंने जो है बेसिकली इसको हाइड करने के लिए खुद से एक बेसिकली बाइंडर टाइप में खुद से बनाया हुआ था। He is not a very affordable patient and तो उन्होंने जो है खुद से घर पे उनकी मदर ने बनाया था जिससे कि ये छुपा सके थे। तो इतना ज़्यादा था ये एंड uh, इसका सर्जरी हमने लाइव भी दिखाया है। सो जिसको जो है देखना है सो वो जाके देख सकता है बेसिकली। एंड कंप्लीट जो है सर्जरी उसका डिस्क एक एक स्टेप हमने जो है वो दिखाया उसमें। सो अभी मैं आपकी क्वेश्चंस लेता हूँ। ओके, कहाँ पे थे? ओके, गायनेकोमेस्टिया का मेडिसिन कितने का आएगा? गायनेकोमेस्टिया का मेडिसिन, गायनेकोमेस्टिया के बाद जो मेडिसिन वगैरह आती है सो वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होती एंड uh, <clears throat> जो है बेसिकली नॉर्मल मेडिकेशंस रहती है। How to lose weight, how to lose weight, intake कम करिए, आउटपुट ज़्यादा रखिए, एक्सरसाइज, डाइट और लाइफस्टाइल, तीन चीज़ों पे ध्यान दीजिए। Do we have a long term effect after post surgery of gynecomastia? No, no permanent risk, no permanent complication. If it is done properly, it won't come back and it is one time procedure. So एक बार वन टाइम परफेक्टली हो जाता है तो then it has no long term effect, positive effect ही रहेगा लॉन्ग टर्म में, कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं आएगा। किस चीज़ पे कॉल करो, कॉल करिए। यस उमेश कुमार, आप कॉल कर सकते हैं। <clears throat> Stomach fat कैसे कम करें? स्टमक फैट कम करने के लिए सर्जिकली जो है हमारे पास लाइपोसक्शन है, जैसा हमने दिखाते रहते हैं। सो उसमें हम जो है फैट रिमूव करते हैं और जो है <clears throat> जहाँ पर भी फैट है सो उस जैसे मेल मेल्स के अंदर टमी रीजन या एब्डोमेन रीजन में रहता है, उसको हम लाइपोसक्शन से फैट को रिमूव कर सकते हैं वन सिंगल सेशन में। यस, uh, मैं अभी Pune में ही हूँ, seven eight and nine, and उसके बाद I will be going to Delhi. So till till ninth I am in Pune. So जिसको भी कंसल्टेशन या फॉलोअप या फिर भी कोई भी ओपिनियन के लिए आना है सो you can come. <clears throat> सो, वो हमने दिखाया जैसा अभी आपने देखा था। And I am very good Umesh Kumar, thank you for asking me. Can there be any complication? Yes, complication. देखिए complication, risk, side effect are always there in any procedure. कोई भी प्रोसीजर कराएंगे रिस्क होता है, लेकिन रिस्क बहुत कम होता है, बहुत कम लोगों को होता है, बहुत कम साइड इफेक्ट होते हैं, बहुत कम कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। और जो भी साइड इफेक्ट होगा या कॉम्प्लिकेशन होगी वो ट्रीटेबल रहता है। सो अनट्रीटेबल कॉम्प्लिकेशन पर्टिकुलरली जैसे ये सर्जरीज हैं, कॉस्मेटिक सर्जरीज में नहीं होती है, प्रोवाइडेड प्रॉपरली की जाए, प्रॉपर एक्सपर्ट डॉक्टर से की जाए एंड प्रॉपरली इक्विपमेंट के साथ किया जाए तो। So complications do happen and we can treat that. <clears throat> Is there any possibility of sagging skin post surgery? It all depend on the quality of the skin. Skin की क्वालिटी कैसी है, वेट फ्लक्चुएशन कैसा है, कितना है, स्किन की इलास्टिसिटी कैसी है और बेसिकली एज क्या है। सो, तीन चार चीजें हैं जो basically inherent elasticity, inherent skin quality के ऊपर पोस्ट सर्जरी में सैगिनेस होगा या नहीं होगा उसके ऊपर डिपेंड करता है। एंड कैसे हम उसको, जैसे आज का ये हमने दिखाया ग्रेड फोर, इसको हमने without any cut, without any skin lift surgery हमने किया है। एंड मैं ये जो है बेसिकली विद टाइम देखना स्किन कितने अच्छे से रिट्रैक्ट होगी, क्योंकि स्किन की क्वालिटी सैगिनेस अभी है, लेकिन आई में जो मेरा असेसमेंट है उसमें ये स्किन काफी अच्छे से रिट्रैक्ट होगी। सो depend करता है पोस्ट सैगिनेस के क्वालिटी कैसी है एंड उसको हम अलग तरीके से ट्रीट करते हैं ताकि जो सैगिनेस है वो इम्प्रूव हो। सो, सैगिनेस कभी भी वर्सन नहीं होती। सर्जरी मार्क से पुलिस और आर्मी भर्ती में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। नागेश गायकवाड़, सर्जरी नहीं कराएंगे तो कभी भी आपका अगर गायनेकोमेस्टिया है तो कभी भी फिजिकल टेस्ट या मेडिकल टेस्ट क्लियर नहीं होगा। सर्जरी कराने के बाद कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से और इतने लोगों की सर्जरी करने के बाद मैं ऐसे ऑथेंटिक वे में आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट टाइम Pune डेट में ऑपरेशन करवाने के लिए आऊँगा। ओके, आ जाइए, your your most welcome Manoj Pawar. और जो भी बिफोर सर्जरी प्रिपरेशंस हैं, बिफोर सर्जरी टेस्ट है, वो करा के आइए, डेट और अपॉइंटमेंट लेके आइए, फिक्स करिए इन एडवांस में, एंड उसके बाद जो है आप सर्जरी के लिए आइए। ऐसे विदाउट प्लानिंग मत आइए।
आप बर... <laughs> मैंने इतनी बार बताया, देखिए क्या रहता है, जो आज के पेशेंट हैं उनका आर्मी के अंदर, बी एस एफ के अंदर, पुलिस के अंदर कितने सारे एग्जाम उनके मिस हुए हैं। एग्जाम क्लियर किया था, फिजिकल टेस्ट में ऑब्वियसली उनको रिजेक्ट किया था, गया था। उस टाइम उनको पता भी नहीं था कि सर्जरी करानी चाहिए, सर्जरी होती भी है या नहीं होती है, और इसका ऑप्शन होता है। सो, अगर आपको है गायनेकोमेस्टिया तो आप बेसिकली जो है नॉलेज होने के बावजूद भी क्यों नहीं कराना चाहते, और मेरे हिसाब से जब कराएंगे तो आपको सिलेक्शन में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, और नहीं कराएंगे तो डेफिनेटली आपको करेक्शन के लिए भेजा जाएगा। उसके बाद एक लिमिटेड टाइम दिया जाता है, फिर अगर आप उसमें नहीं कर पाए तो फिर आपको दोबारा से पूरा का पूरा जो है एग्जाम, थ्योरी या फिर जो भी प्रैक्टिकल है वो दोबारा से देना पड़ेगा। और तो आपके ऊपर है, चांस आपको चाहिए, आपको अपना टाइम वेस्ट करना है, आपको अपना जो चांस मिला है उसको वेस्ट करना है, तो आप बाद में भी करा सकते हैं। आ, मनोज जो है बेसिकली कब तक करना रहता है massage? Massage one to two months के लिए मसाज करिए, दिन में एक दो बार। एंड एक्सरसाइज जो है, कोई भी एक्सरसाइज आप आफ्टर वन मंथ कर सकते हैं, कितनी भी हैवी एक्सरसाइज, कितनी भी बॉडी वेट लिफ्टिंग। जैसे आज एक पेश, जो पेशेंट आए थे बॉडी बिल्डर थे, तो बेसिकली उनका ये था कि वो कब से कितना भी जो बोलते हैं डेड लिफ्ट या हाई वो इंटेंसिटी वर्कआउट वो के कब कर सकते हैं। सो कोई भी जो है वन मंथ के बाद कर देगा। <clears throat> Hello Faraz Khan, so Faraz Khan has join back. <clears throat> O P gamers, पैर पड़ता हूँ, <laughs> पैर पड़ने की ज़रूरत नहीं है। एंड uh, आप फोटो सुझाइए ना कुछ, अभी आपने कौन से नंबर पे भेजा है uh, वो बताइए। एंड डेफिनेटली विदाउट आपको पैर पड़ने के विदाउट हम आपको इतने लोगों का रिप्लाई डेली करते हैं, तो आप कभी डेफिनेटली रिप्लाई भी करेंगे। और अगर आपको ठीक लगता है तो आप सर्जरी के लिए या ट्रीटमेंट के लिए जो भी चीज़ देख रहे हैं, कौन सी ट्रीटमेंट देख रहे हैं, उसके लिए हम डेफिनेटली करेक्ट कर देंगे। सो टेंशन मत लीजिए। Hello, so many people have joining. So another fifteen minutes, fifteen minutes are over. I will be live for next fifteen minutes. So जिसमें के भी कोई भी क्वेश्चंस हैं सो वो रोक के मत रखिए, पूछिए। एंड uh, देखिए ग्रेड वन है, ग्रेड टू है, ग्रेड थ्री है, वो असेसमेंट के लिए पहले पिक्चर सेंड करिए। नंबर्स यहाँ पे हमने दे रखे हैं। एंड जो है बेसिकली देखने के बाद आपको आपका बजट हम बता देंगे। मेरी हरी गठन सही हो जाएंगे कि नहीं, समझा नहीं मैं आपका।
अच्छा, आपकी सर्जरी हो चुकी है मनोज की, ओके ओके ओके, हाँ। तो देखिए बहुत लोग अभी जैसे नागेश ये यहाँ पे पूछ रहे थे कि बाद में कराएं बाद में कराएं। लोगों को क्या रहता है कि जब राइट टाइम पे कोई भी चीज़ नहीं करने की आदत होती है, ये इंक्लूडिंग मी, सो बेसिकली हम पोस्टपोन करते रहते हैं, सोचते रहते हैं सोचते रहते हैं कि कब कोई मैजिकल थिंग आ जाएगी, कब कुछ ऐसी दवाई निकल जाएगी जिससे हम जो खाएंगे या फिर लगाएंगे और गायनेकोमेस्टिया गायब हो जाएगा। सो उस सोच सोच में इतना ज़्यादा परेशानी रहती है, सो बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। और उससे जो है बाद में जब कराते हैं तब ये रियलाइज होता है कि पहले ही मुझे करेक्ट टाइम पे करा लेनी चाहिए थी। हीलिंग के लिए कौन सी सर्जरी के लिए पूछ रहे हैं? नहीं, वीडियो बनाना कंपलसरी नहीं है। एंड देखिए वीडियो के आप ही के बेनिफिट हैं वीडियो में, आ, और अगर आप नहीं बनवाना चाहते तो कोई भी दिक्कत नहीं है। मैं अभी Pune में हूँ, साहिल एस एंड साहिल सिंह। दवाई का नाम, कौन सी दवाई <laughs> किस चीज़ के लिए? और मैं दवाई वाला डॉक्टर नहीं हूँ, मैं सर्जन हूँ। तो अगर आप दवाइयाँ ढूंढ रहे हैं तो फिर आपको कहीं और जाके ढूंढना पड़ेगा। सो बलवान शेरन I think gynaecomastia के पूछ रहे हैं। सो सर्जरी के बाद हीलिंग टाइम यूजली जो है recovery time two three days, आपको रेस्ट लीजिए और रिकवरी के लिए दीजिए अपनी बॉडी को, एंड uh, उसके बाद अपना वर्क रिज्यूम कर सकते हैं। <clears throat> आपके I think गठन जो है बेसिकली आप लाइपोमा पूछ रहे हैं या गांठ चेस्ट के अंदर पूछ रहे हैं, तो दोनों का जो है <clears throat> वो ट्रीटमेंट जो है सर्जरी है। मैं कल ही जो है आया हूँ, मतलब आ, कल नाइट में ही आया हूँ बेंगलोर से, दो दिन मैं बेंगलोर में ही था। सो, देखिए क्या होता है, जब मैं बेंगलोर में नहीं हूँगा तो बेंगलोर के लिए पूछेंगे, अब मैं यहाँ पे Pune में हूँ तो फिर Pune में Pune के लोग जो है आ, फिर पूछेंगे कि बेंगलोर कब आएंगे। अभी मैं कल ही बेंगलोर में था दो दिन, सो तब आपने आ, शायद नहीं आ पाए। सो, अभी मैं Pune में हूँ, सो जो भी आ, Pune के आसपास हैं, Pune में है, सो आके कंसल्टेशन या फिर फॉलोअप के लिए मेरे से आके मिल सकते हैं। गर्मियों में डेफिनेटली करा सकते हैं। देखिए गर्मियों में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। ग्रेट दवाई शरीर में। सो, अभी I think मैं ट्वेंटी फिफ्थ को दोबारा आने वाला हूँ साहिल एस, एंड So and the, you can take the appointment on the WhatsApp number of Bangalore and they will guide you. Jitendra Arya, how much we have to pay besides clinic charges, which surgery, which charges, and this you can ask on these numbers. And uh, I'm not here to discuss about the charges of. अभी आप पूछेंगे मेडिसिन कितनी की आएगी, ब्लड टेस्ट कितने के होंगे, मुझे वहाँ से वहाँ स्टेशन से कितनी दूर होगा, स्टेशन से कैसे उसका चार्जेस लगेगा, ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं। सो ये मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। आपको भी नहीं पाया गुड़गांव में, मुझे पाया गुड़ बना, ये आपकी क्वेश्चन नहीं समझ में आए। दो खान, सर्जरी के बाद भी बूब आ सकते हैं? नहीं, दोबारा नहीं आएंगे। सर्जरी करने के बाद जो है मैन बूब्स की सर्जरी के बाद दोबारा जो है चेस्ट के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। हरियाणा से हैं तो गुड़गांव में आ जाइए। Ahmedabad I will be coming on fifteenth, I already told. तो ड्रेसिंग निकाल के भेजते हैं। ड्रेसिंग देखिए आपको आ, हम सेम डे पे डिस्चार्ज करेंगे। ड्रेसिंग जो है आफ्टर टू डेज के बाद रिमूव की जाती है। सो, अगर आप ये ड्रेसिंग जो है घर पे भी निकाल सकते हैं, फिजिकल फॉलोअप के लिए ज़रूरत नहीं है एंड uh, जो है उसके लिए विजिट की जरूरत नहीं है। और अगर आप नियर बाय सिटी में हैं, उसी सिटी में हैं, तो दो दिन के बाद आके फॉलोअप के टाइम ड्रेसिंग भी रिमूव करा सकते हैं और हम दोबारा से चेकअप भी कर लेंगे। How many time? <clears throat> One month you can do all your activities, all gym activities, heavy lifting, any type of chest exercise you can do after one month of surgery. So इतने सारे लोग देख रहे हैं, लाइक काफी लोग कम लग रहे हैं। So I request again everyone like the session and ask the questions. <clears throat> छुट्टी कब लेता हूँ मेरा पूछ रहे हो या किस चीज की पूछ रहे हो? वैसे बनारस में नहीं हो आप, Delhi, बनारस से Delhi में आप आ सकते हैं। ओके <clears throat> तो दोबारा से आ, मैं चेक करता हूँ आपने कब रिप्लाई मैसेज किया था और क्यों नहीं रिप्लाई किया। Bangalore का है ऑलरेडी नंबर यहाँ पे, सो Bangalore वाले नंबर पे एक बार दोबारा से सेंड करिए एंड मैं एक बार चेक करता हूँ कि आपको रिप्लाई क्यों नहीं मिला, क्योंकि मैं कल ही था।
Okay, and twenty seventh and twenty eighth को मैं आ रहा हूँ एंड Bangalore में, एंड सो Bangalore वाले नंबर पे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। एड्रेस के लिए प्रमोद कुमार, आप नंबर्स हैं उस पर व्हाट्सअप करिए, आपको लोकेशन के साथ हम एड्रेस मैसेज कर देंगे। सो रिलेवेंट क्वेश्चन पूछिए and another five eight minutes I am live, so after that I will end this live session. So relevant और अच्छे क्वेश्चंस पूछिए surgery related. It won't affect chest muscles, uh, Samrit Chaudhary, and does not uh, affect the lifting strength basically. So surgery is no relation with any, uh, uh, it doesn't cause any problem in the muscles and the lifting capacity and lifting strength. So you don't have to worry about this. So it is completely unrelated with the surgery. fifteen thousand का फर्क है लो, लोकल और जनरल एनेस्थीसिया की कॉस्ट में। यस मुकुल सिंह, एक नंबर आया। <laughs> अच्छा, ये एक नंबर, ये जो महाराष्ट्र है उसमें वो वाला नंबर कह रहे हैं, ये एक नंबर रिजल्ट आया ये बताना चाह रहे हैं। इंडियन जो भी नाम नाम है आपका, सो he is happy. And देखिए ऐसे शेयर करते हैं, सो मुझे ये मेरी जो है बेसिकली मुझे एनर्जी देती है, मुझे पावर देती है और जिसकी वजह से मैं और हार्डवर्क करता हूँ। सो आप लोगों का रिजल्ट मेरे लिए एक तरह से रिपोर्ट कार्ड है एंड एग्ज़ाम की तरह रहता है, जैसे बच्चों के एग्ज़ाम रहते हैं कॉलेज में, स्कूल में, uh, उस तरह से ये मेरे लिए एक uh, जो है एग्ज़ाम की तरह रहता है ईच पेशेंट बेसिकली। रिप्लाई मिला बट मुझे क्लियर होना है, वो आप एक बार पिक्चर देख लोगे फिर आप जो सुझाव दोगे वो क्लियर हो जाएगा। सो, मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करता हूं कि इनका जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर दीजिए। ये क्या कहना चाह रहे हैं, इनका क्या सुझाव देना है। सो yes, मुझे पता है एक नंबर <laughs> एक नंबर मतलब yes very good result. So उसके बाद ये बताइए कि क्या चेंज आया है और अब जो टी शर्ट पहनने में, बाहर जाने में जो प्रॉब्लम आती है वो होती है नहीं होती है, और जिम करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, ये सब बताइए आप।
Govind Fatehpuria picture send करिए, देखने के बाद बताऊंगा। <clears throat> पेट में लाइपोमा है छः, डेफिनेटली हम सर्जरी कर देंगे। ओके, फराज खान का भी रिजल्ट एक number. And thank you Samriddh. Surgery के बाद टू थ्री डेज रेस्ट के लिए प्लान करिए। एकदम जो है उसी दिन और उसी टाइम पे सब कुछ मत करिए, एक दो दिन अपनी बॉडी को रेस्ट दे दीजिए, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। जो है एक दो दिन जो है रेस्ट देंगे। सो सोनू कुमार लाइपोमा है, सो हमारे में जो नंबर्स हैं उस पर कांटेक्ट करिए, will guide you कि आपका कैसे ट्रीटमेंट, क्या कॉस्ट आएगा उसके अकॉर्डिंग बता देंगे। और लाइक भी करते रहिए सेशन को। Another five minutes then will end this session. And thank you for the nice word Adonai. And yes, we are trying our best to give the best possible result, improving the standard of surgery, improving the standard of care, improving the result, and that's why we are getting better and better results, and that's why we do maximum number of gynecomastia surgery in entire world. Hello Harry Chima. So and आपने कब कराया था आ, ये भी बताइए। इंडियन क्या नाम है आपका रियल में? ओ शादी भी हो गई, वाह। जिम अभी स्टार्ट किया है तब मैं टी शर्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। सो, बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी मैरिज हो गई और you are happy and happily sharing your feedback. So thank you. Nishant Kumar है आपका नाम, ओके। निशांत इंडियन कुमार है ये। यस, आप भेज दीजिए, प्लीज़ भेज दीजिए ओपी गेमर्स, और भेजने के बाद टेंशन मत लीजिए। नाइनटीन दिसंबर को ही थी और you are happy with your surgery and started working out. So आपकी हैप्पीनेस से we are all happy and we wish you good luck for the future as well. देखिए बहुत लोग क्या करते हैं और सोचते हैं कि लाइफ, देखिए मैं जो है कॉस्ट uh, बचाने के लिए क्या क्या लोग क्या क्या नहीं करते हैं। So see uh, Adonai, if you don't have if you don't have any fat, we won't do liposuction. If you don't have any fat, how we can do liposuction first of all? And obviously if there is a gland or tissue is there, then we'll charge for the gland removal only. Definitely it is a cost cutting procedure, but ninety-nine point nine percent gland is always mixed with fat. Fat और ग्लैंड ये दोनों दोनों साथ में ही रहते हैं। ऐसा बहुत कम केसेस में होता है कि सिर्फ और सिर्फ ग्लैंड ही रहती है। Delhi में मैं ना टेंथ के बाद आऊँगा, <clears throat> Indore में नहीं होगी सर जी, आपको Delhi में आ सकते हैं, Pune में आ सकते हैं। फरदीन सैयद, नरेंद्र चौधरी, पेनलेस बिल्कुल नहीं चाहिए, कोई मेमोरी नहीं चाहिए तो जनरल एनेस्थीसिया में कराएं। ग्रेड ज़्यादा है, वेट ज़्यादा है, साइड में फैट ज़्यादा है तो आप जनरल एनेस्थीसिया में कराइए। और थोड़े पैसे बचाने हैं और कम ग्रेड है तो आप लोकल एनेस्थीसिया विद सेडेशन में करा सकते हैं कंफर्टेबली। राहुल सोनी, आप अपनी पिक्चर सेंड करिए, देखने के बाद हम कॉस्ट बताएंगे। और नीरज पांडे मैंने बता दिया। सोनू कुमार, जो नंबर है उस पर कांटेक्ट करिए कॉस्ट के लिए। आप कोई भी नंबर्स पे सेंड कर दीजिए जो आपकी सिटी से नज़दीक है, वो मैं चेक कर लूँगा, टेंशन मत लीजिए आप। बहुत ज़्यादा पेन नहीं होता, देखिए सेडेशन भी देते हैं, सेडेटिव्स भी देते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा बिल्कुल ही नहीं चाहिए, कुछ भी मेमोरी वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए, तो आप जनरल एनेस्थीसिया में करा सकते हो। सर्जरी के रिजल्ट में, आउटकम में, दोनों में सेम ही रहेगा। Delhi वाले नंबर पे भेजिए। Good night Anand Kumar Mahato. So two three minutes then will end. So आपके क्वेश्चंस फटाफट, जो भी कोई दिमाग में कोई क्वेश्चन है relevant related to any cosmetic surgery, आप फटाफट पूछ डालिए दिमाग में और मत रखिए। जो प्रॉब्लम है शेयर करिए, दिखाइए, कोई डॉक्टर को दिखाइए, अगर है तो उससे अंदर ही अंदर उसको प्रॉब्लम से मत स्ट्रगल करिए। सो, Instagram पे जिसको मैं Instagram अपना ये Instagram का लिंक देता हूँ एंड इस पे जो भी कोई ऐसा सर्जरी के बाद किसी को कोई प्रॉब्लम है सो इस पे मेरे से कनेक्ट हो सकता है। एंड यहाँ पे मैं फ्रिक्वेंटली चेक करता रहता हूँ। And good night Praveen. So college में जाना चाहते हैं, समर समर भी आ गया है और जो है बेसिकली टी शर्ट पहन के जाना चाहते हैं और गायनेकोमास्टिया, तो it is the right time to undergo the surgery. Get rid of this problem and don't face, don't struggle with it. दूसरे ऑर्गन पे कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, बलवान शेरन एंड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लाइपोसक्शन, फैट रिमूवल, चर्बी कम करने का ऑपरेशन होता है। अब नहीं, अभी कोई प्लान नहीं है लखनऊ में आने का। ज़्यादा पेन नहीं होता और बिल्कुल पेनलेस ही तो आप जनरल एनेस्थीसिया में करा सकते हैं, जिसमें हम पूरा बेहोश कर देंगे।
सो, जो सर्जरी रहती है उसमें जो जैसे हमें गायनेकोमेस्टिया करनी है तो इतने पार्ट कोई अफेक्ट होगा, इससे दूसरे कोई भी ऑर्गन्स को या कोई भी इनर स्ट्रक्चर्स को कोई भी डैमेज नहीं होता है, कोई भी चीज़ अफेक्ट नहीं होती है। नहीं, मैं ग्वालियर एम पी में नहीं आता, आपको Delhi में आना होगा। सर्जरी बिल्कुल पेनलेस चाहिए तो जनरल एनेस्थीसिया में आपकी कंप्लीट पेनलेस, नो मेमोरी, कुछ भी नहीं पता चलेगा कब अंदर गए कब बाहर आए। तो आप इस तरह से जनरल एनेस्थीसिया में सर्जरी करा सकते हैं और आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। <clears throat> यस विवेक, ये सब कॉमन प्रॉब्लम है और फ्री टू टॉक नहीं हो सकता। यस, और टीज भी बहुत होते हैं और जो है मेंटल ट्रॉमा काफ़ी सहना पड़ता है इससे, एंड फिजिकली भी, मेंटली भी, कभी कभी फाइनेंशियली भी, प्रोफेशनली भी ये अफेक्ट करता है गायनेकोमेस्टिया। तो अपने पेरेंट्स को बताइए, शेयर करिए अपनी प्रॉब्लम्स, कंसल्टेशन के लिए आइए, वीडियो कंसल्टेशन ले सकते हैं, फिजिकल कंसल्टेशन ले सकते हैं, सब फ्री है अभी। एंड उसके बाद अगर आपको ठीक लगता है, आपको अच्छा लगता है, देखिए, समझिए, वीडियोस देखिए, उसके बाद लगता है तो आप सर्जरी मेरे से करा सकते हैं and with prior appointment. So जो मेरी सिटीज़ हैं ये पांच सिटी है, इसके अलावा मैं कहीं पर भी नहीं जाता हूँ, मैं ऑलरेडी फाइव सिटीज़ में ही ऑपरेशन करता हूँ। सो, जो इन इन सेंटर पे आना चाहता है तो प्लीज़ प्लान करके ट्रेवल करके वन टाइम आप आ सकते हैं। ड्रेसिंग जो है वो टू थ्री डेज के बाद आप घर पे भी खुद निकाल सकते हैं, और अगर आप उसी सिटी में हैं तो आप दो दिन के बाद फॉलोअप के लिए आ जाइए क्लिनिक पे, हम रिमूव कर देंगे। जो ड्रेसिंग है वो वन टाइम ही रहती है, उसके बाद ड्रेसिंग की जरूरत नहीं रहती है। जनरल आपकी सर्जरी का कॉस्ट के लिए व्हाट्सएप नंबर है, उस पर अपनी पिक्चर्स, डिटेल्स, वेट, हाइट बताइए, उसके अकॉर्डिंग हम आपको कॉस्ट बताएंगे। एंड सर्जरी में one and half hour surgery का टाइम लगता है, four to five hours minimum observation में रखते हैं, उसके बाद हम आपको डिस्चार्ज कर देते हैं। सो कॉस्ट के लिए एक बार अपनी पिक्चर्स, प्रॉपर डिटेल सेंड करिए, तभी आपको करेक्ट एस्टिमेटेड कॉस्ट पता चलेगा।
सो ये नंबर्स हमारी टीम ने ऑलरेडी यहाँ पे पुट अप कर दिए, इन नंबर्स पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सो एज सच देखिए, physical follow up, stitch removal, absorbable dissolvable stitch लगा देंगे, ड्रेसिंग आप खुद दो तीन दिन के बाद खुद घर पे निकाल सकते हो। कोई भी ड्रेसिंग कहीं पे डॉक्टर के पास निकालने की जरूरत नहीं है। एक बार निकालने के बाद आप अपना पिक्चर सेंड करिए, एक बार असेस भी कर लेंगे, फॉलोअप भी हो जाएगा। और कोई भी डाउट रहता है तो हमारे जो नंबर्स हैं उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सो, इस तरह सर्जरी के बाद कोई मेजर आपको दूर सिटी से ट्रेवल करने की जरूरत नहीं है। स्कार नहीं आता, छोटे पंचर होल से ही करते हैं। परीक्षापुर लाइपोमा की सर्जरी, ड्रेसिंग रिमूवल नहीं, गारमेंट जो है वो इसी टाइम पे सर्जरी के टाइम पर ही आपको पहना दिया जाता है एंड वो आपको कंटिन्यू रखना पड़ता है। सो ड्रेसिंग के ऊपर भी गारमेंट रहता है, ड्रेसिंग रिमूव होने के बाद भी आपको गारमेंट पहनना पड़ता है। गुड़गांव में टेंथ को मैं आने वाला हूँ, ten to fourteen. Hello Manish Raikar, grade two में सर्जरी के बाद पफीनेस का चांस कम रहता है क्या as compare to four? Grade two हो, ग्रेड फोर हो, ग्रेड वन हो, प्रॉपरली किया गया तो दोबारा पफीनेस नहीं दिखाई देगी एंड प्रॉपरली शेप आएगा और जितनी भी पफीनेस है, बल्ज है, वो कंप्लीटली चला जाएगा। लाइपोमा नहीं, लाइपोमा डे केयर प्रोसीजर है, सेम टाइम पे हम डिस्चार्ज कर देंगे और एडमिट करने की जरूरत नहीं है। सर्जरी के बाद जिम कितने दिन, वन मंथ के बाद जा सकते हो। गुड पीपल <clears throat> इनका नाम है। गायन दोनों अलग अलग हैं। सो गायनेकोमेस्टिया चेस्ट की, मेल चेस्ट की प्रॉब्लम है, लाइपोमा फैट सेल्स बढ़ जाते हैं, सो उसको फैटी ट्यूमर बोलते हैं, वो है। ओके, मैं देख लेता हूँ। उड़ीसा में मैं कभी भी, अभी मेरा कोई प्लान नहीं है, मैं नहीं आऊँगा। अगर आप मेरे से सर्जरी कराना चाहते हैं, अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो आप मेरे पास आ सकते हैं। प्रेमचंद नायक जी, एंड दस साल से आपने ये सब ट्राई किया। और देखिए बहुत लोग पूछते हैं कि एक्सरसाइज करने से हो जाएगा, होम्योपैथी से जाएगा। सो ये देखिए लाइव एग्जांपल है, लाइव प्रैक्टिकल अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं कि उससे ज़ीरो रिजल्ट आया और इन्होंने जो है ये इंफॉर्मेशन भी दी है, गाइडेंस भी दिया है और इस तरह से बताया है, और जिससे ये क्लियर हो जाता है कि सर्जरी विदाउट सर्जरी अगर गायनेकोमेस्टिया फुली डेवलप गायनेकोमेस्टिया है तो उसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है।
Sometimes it can be painful, particularly initial stage में इन्फ्लेम्ड रहता है और जहाँ पे ग्लैंडुलर टिश्यू ज़्यादा रहता है। इन तीन कंडीशन में गायनेकोमेस्टिया पेनफुल हो सकता है। मोस्ट ऑफ the time ये पेनलेस रहता है। सो, ये मत समझिए कि मुझे पेन नहीं होता तो ये गायनेकोमेस्टिया नहीं है। टू मंथ्स के लिए पहनना पड़ेगा। <clears throat> सो, हमारे वीडियोस आप देखते रहिए और आपको जो है इंफॉर्मेशंस काफ़ी सारी in depth knowledge, accurate knowledge and realistic आपको वहाँ पे पता चलेगा कि कैसे सर्जरी होती है, क्या उसका आउटकम होता है, सर्जरी के दो दिन के बाद, वन वीक के बाद, वन मंथ के बाद कैसे कैसे चेंज आते हैं और कितना टाइम लगता है और कब बेस्ट रिजल्ट आते हैं। इसका कोई भी रीज़न नहीं है, जेनेटिक एक हो सकता है। सोनू कुमार, ये आपने कई बार पहले भी पूछ लिया है। सो, इतने सारे लोग देख रहे हैं, सो जिन्होंने लाइक नहीं किया सो लाइक करिए और कमेंट्स कर सकते हैं हमारे Instagram लिंक पे। ये मैं Instagram का लिंक देता हूँ, यहाँ पे मुझसे फॉलो करिए। यहाँ पे हम लेटेस्ट रिजल्ट्स और लेटेस्ट अपडेट देते रहते हैं और वीडियोस देखते रहिए, हमसे जुड़े रहिए और अपने सजेशन, कोई भी सुझाव, कोई भी आपको परेशानी होती है सो आप हमसे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। जेनेटिक यस, फैमिलियल हो सकता है, तो किसी की फैम जैसे जिसको भी फैमिली में है सो उसके चांसेस बढ़ जाते हैं। यस, आप उनको साथ में लेके आइए और मैं उनको समझा दूंगा कि ये सब चीज़ें जो बताई हैं वो नहीं होगा एंड जो है आ, ये जो है प्रॉब्लम्स नहीं आती है, दोबारा नहीं होगा। परीक्षापुर देखिए सर्जरी कौन सी जगह पे आने वाले हैं, आपका क्या नाम है, Patil. So one night stay अगर करना है Delhi में और गुड़गांव में, सो हम वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और बाकी क्लिनिक पे जो है बेसिकली हमें अरेंज करना पड़ेगा और उसका मिनिमल कॉस्ट ही है। आपने लाइक किया, thank you. Surgery के बाद करने के बाद भी वेट ट्रेनिंग हार्डवर्क कर, करना पाऊंगा कि नहीं? यस डेफिनेटली, आप सब हार्डवर्क वेट लिफ्टिंग कर पाएंगे। मेरे फेस पे स्कार है, उसका भी सर्जरी हो सकती है? यस हो सकती है।
ग्रेड टू में रुक गया। देखिए गायनोकोमेस्टिया ऐसा नहीं है कि एक एक साल में जो है ग्रेड वन से ग्रेड टू फिर एक साल में ग्रेड थ्री होगा, ये बहुत स्लो ग्रोइंग है और एक बार जब इसका शुरू में ही फास्ट डेवलप होता है फिर जो है ये ऑब्वियसली रुक जाता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये ग्रेड टू से ग्रेड थ्री में कब आ गया। तो कम तो नहीं होगा, बढ़ने के ज़्यादा चांसेस है। सर्जरी के बाद आप वीडियो देखिए जिसमें मैंने हर टैबलेट हर कितने टाइम तक लेनी है, कौन सी टैबलेट लेनी है, वो एक्सप्लेन कर रखे हैं। सो okay, मैंने आंसर कर दिए हैं बाकी सबके। विवेक, आप एक बार कंसल्टेशन के लिए आइए। सो फेस टू फेस मैं आपके पेरेंट्स के साथ जो भी डाउट्स हैं, जो भी मिथ है बेसिकली, उनको हम जो है डिस्कस करेंगे, उनको बताऊंगा, उनको दिखाऊंगा, और अगर आपसे पॉसिबल है तो उनको वीडियो दिखाइए सर्जरी के, सर्जरी के लाइव सर्जरी के, सर्जरी के बाद के रिजल्ट कैसे आता है, स्कार कितना दिखता है, निशान कितना दिखता है, वो सब बताइए। तो उनको अपने आप ही ये इस पे सर्जरी पे यकीन आने लगेगा। सो I think uh, सब क्वेश्चंस हो गए हैं। So last one minute then we'll end this session. So आपके कोई भी do you treat pilonidal cyst? Yes we do treat. Surgery कितने टाइम का? One and half hour. नहीं दिखाई नहीं देता है। प्रेशर गारमेंट के ऊपर आप टी शर्ट या कोई भी शर्ट या कोई भी ड्रेस आप पहन सकते हैं, वो अंदर ही रहता है। मेरा उड़ीसा में अभी कोई प्लान नहीं है और मैं फॉल्स प्रॉमिस भी नहीं नहीं करूँगा। स्टे के लिए देखिए मेरी टीम से कांटेक्ट करिए, वो आपको गाइड करेगी। Delhi में आपको जो है हमने अभी स्टे के लिए जो चार्जेस हैं, वन नाइट स्टे के लिए हमने कोई भी चार्जेस नहीं रखे हैं। सो आप प्लान कर सकते हैं, स्टे का कोई चार्जेस नहीं लगेगा। लेज़र से नहीं होता, पाइलोनाइडल साइनस सर्जरी में कंप्लीट एक्सीजन करना पड़ता है और ये लोकल एनेस्थीसिया में हो जाती है। गारमेंट जो है टू मंथ्स के लिए पहनना पड़ता है, प्रेशर गारमेंट वन आवर जितना लगता है। गुड पीपल ग्रेड वन में भी।
यस, ब्लड स्टॉप हो जाता है वहाँ पे। देखिए ब्लीडिंग होती है, ब्लीडिंग को कंट्रोल किया जाता है। और आज देखिए हमने कैसे उसको इलेक्ट्रोकॉटरी से उसको टिश्यू रिमूव किया, किस तरह से इतना वेस्कुलर था, कैसे उसको टैकल किया। आज वाला वीडियो देखिए सर्जरी का, आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी कि गायनेकोमेस्टिया किस टाइप का रहता है, कितना हार्ड रहता है, सॉफ्ट कितना रहता है, कैसे उसको कट किया जाता है, हीमोस्टेसिस कैसे किया जाता है। सो, ये सर्जरी की डिटेल और डेप्थ में अगर देखना चाहते हैं तो वो वीडियोस में आपको लाइव सर्जरी के हमारे वीडियोस में मिलेगी। So thank you everyone for joining today and नमस्कार। रिजल्ट कितने मंथ में आने लगता है? वन टू थ्री मंथ्स लगता है। So thank you and hope जिन्होंने जो न्यू व्यूवर्स हैं सब्सक्राइब करिए, Instagram पे फॉलो करिए एंड सेशन को लाइक तो सभी ने कर दिया है। So thank you everyone for joining today. Running से नहीं जाता है गायनेकोमेस्टिया, उन्होंने टेन इयर्स तक किया था एंड uh, तो रनिंग से नहीं जाता। दिन में हम निकाल सकते हैं, यस आप निकाल सकते हैं। वीडियो कंसल्टेशन करना चाहते हैं अपॉइंटमेंट लीजिए, व्हाट्सअप नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं, उसके बाद अपनी डिटेल सेंड करिए एंड अगर तो फिर आप मुझसे वीडियो कंसल्टेशन भी कर सकते हैं। यस अकेले आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यस आप पिक्चर सेंड कर दीजिए एंड हम देख लेंगे और उसके बाद मैं आपको गाइड कर दूंगा कि कैसे और स्कार में क्या करना है और गायनेकोमेस्टिया में क्या करना है एंड उसका क्या सर्जरी डिटेल्स रहेगा। और अगर आपको और डिटेल्स चाहिए तो वीडियोस भी देखते रहिए। So thank you everyone and नमस्कार, गुड नाइट एंड जय हिंद।